Hi guys, एक poem लिखा था मैंने, चार साल होगा इस poem को लिखे हुए, आठ मार्शी द्वारा सत्र को लिखा था मैंने इस poem के जरिए एक महिला अपने आपके बारे में बताना चाहती है, अपने अंतरमनी की अवाज को कहना चाहती है समाज के सामने वो कहना चाहती है कि मैं किन किन परिस्चितियों से गुजरती हूँ, क्या क्या मेरे बीड़ती है, वो सारी बाते आज महिला इस कविता के द्वारा कहना चाहती है, और आपी सुनिये और पताईए क्या ये सही है, जिये जा रही हूँ, जिये जा रही हूँ, देख जिये जा रही हूँ, बिना तुझे कुछ कहे, जिन्दगी के हर जहर को पिये जा रही हूँ, मैं तो पिये जा रही हूँ, आगे कहती है कहां करती हूँ शिकायत तुम देख लो मुस्कुरा रही हूँ सामने भला मैं क्यूं करूँ शिकायत बस अपने होटों को सिये जा रही हूँ मजबूत हूँ कमजोर नहीं मैं सासी हूँ डरपोक नहीं मैं लगादो पहाडे मुश्किलों के बनादो दरारे दलदलों के कुछ भी नहीं है ये मेरे सामने बोलो बनादो सरक पुलबुलों के आगे कहते है वो जिनका लोग जो समाज जो परिसितियां है जो इस्तमाल करते हैं मेलाओं का वो कहते हैं आगे भाईला कि तु इस्तमाल कर ले मेरा तु इस्तमाल कर ले मेरा तु हलाल कर दे मेरा तु इ किती गया मैं शक्ति हूं ब्रह्मांड की मैं शक्ति हूं ब्रह्मांड की अखंड जोती ग्यान की तु मुझसे है मैं तुझसे नहीं कहती है मैं शक्ति हूं ब्रह्मांड की अखंड जोती ग्यान की तु मुझसे है मैं तुझसे नहीं तु कायर है हार गया वो आगे उसी समाज से कहती है दुआरा कि ठीक है जितनी बाते हुई हो गई अब मेरी सुनो कहती है तेरा साथ मिल जाए गर मुझे तेरा साथ मिल जाए गर मुझे राहें आसान हो जाएंगे सुनहरे सपनों के दिये जलेंगे उचे नीचे हर उस डगर पे कदम कदम हम साथ चलेंगे अरे मैं तो आना चाहती हूँ कहती है अरे मैं तो आना चाहती हूँ अपने पंक फैलाना चाहती हूँ हर उस उचाई को जिसको तुमने चुआ है अपने इन कोमल कोमल हाथों से सजाना चाहती हूँ मैं तो सजाना चाहती हूँ धन्यवाद और ये कविता भले छोटी हो लेकिन मुझे लगता है कि इसका मैसेज जो इसका संदेश है बहुत बड़ा है और और जो इसचितियां हैं जो condition है उनकी वो सही तरीके से दर्शाने में काम्याब रही है और आपसे यही आशा है कि आप इस पे comment करें बताएं कि कैसा हुआ है